तब राजा जनक ने वंदीजनों, भाटों को बुलाया वे विरुदावली, वंश की कीर्ती, गाते हुए चले आए राजा ने कहा जाकर मेरा प्रण सबसे कहो भाट चले, उनके हृदय में कम आनंद न था भाटों ने श्रेष्ट वचन कहा है प्रिथ्वी की पालना करने वाले सब राजागर सुनिए, हम अपनी भुजा उठाकर जनक जी का विशान प्रण कहते हैं राजाओं की भुजाओं का बल चंद्रमा है, शिवजी का धनुष राहू है, वह भारी है, कठोर है, यह सबको विदित है बड़े भारी योद्धा रावन और बानासुर भी इस धनुष को देख कर गौँ से, चुक्के से, चलते बने, उसे उठाना तो दूर रहा, छूने तक की हिम्मत न हुई उसी शिवजी के कठोर धनुष को आज इस राज समाज में जो भी तोड़ेगा, तीनों लोकों की विजय के साथ ही उसको जान कीजी बिना किसी विचार के हट पूर्वक वरन करेंगी प्रण सुनकर सब राजा ललचा उठे जो वीर्ता के अभिमानी थे, वे मन में बहुत ही तम्तमाएं कमर कसकर अकुला कर उठे और अपने इश्टदेवों को सिर्नवा कर चले वे तमक कर बड़े ताव से शिवजी के धनुष की ओर देखते हैं और फिर निगाह जमा कर उसे पकड़ते हैं करोणो भाती से जोर लगाते हैं, पर वह उठता ही नहीं जिन राजाओं के मन में कुछ विवेक है, वे तो धनुष के पास ही नहीं जाते वे मूर्ख राजा तमक कर, कितकिता कर धनुष को पकड़ते हैं परन्तु जब नहीं उठता तो लजा कर चले जाते हैं मानो वीरों की भुजाओं का बल पाकर वह धनुष अधिक-धिक भारी होता जाता है तब दस हजार राजा एक ही बार धनुष को उठाने लगे, तो भी वहाँ उनके टाले नहीं तलता शिवजी का वह धनुष कैसे नहीं दिखता था, जैसे कामी पुरुष के वचनों से सती का मन कभी चलायमान नहीं होता सब राजा उपहास के योग्य हो गए, जैसे वैराग्य के बिना सन्यासी उपहास के योग्य हो जाता है कीर्ती, विजय, बड़ी वीर्ता इन सबको वे धनुष के हाथों बर्बस हार कर चले गए राजा लोग हृदय से हार कर श्रीहीन हत्प्रभ हो गए और अपने अपने समाज में जा बैठे राजाओं को असफन देखकर जनक अकुला उठे और ऐसे वचन बोले जो मानो क्रोध में सने हुए थे मैंने जो प्रण ठाना था उसे सुनकर द्वीपद्वीप के अने को राजा आए देवता और दैत्य भी मनुष्य का शरीर धारन करके आए तथा और भी बहुत से रंधीर वीर आए परंतु धनुष को तोड़ कर मनोहर कन्या, बड़ी विजय और अत्यंत सुन्दर कीर्ती को पाने वाला मानो ब्रह्मा ने किसी को रचा ही नहीं कहिए यह लाब किसको अच्छा नहीं लगता, परंतु किसी ने भी शंकर जी का धनुष नहीं चढ़ाया अरे भाई, चढ़ाना और तोड़ना तो दूर रहा, कोई तिल भर भूमी भी छुड़ा न सका अब कोई वीरता का अभिमानी नाराज न हो मैंने जान लिया, प्रिथ्वी वीरों से खाली हो गई अब आशा छोड़ कर अपने अपने घर जाओ, ब्रहमा ने सीता का विवा लिखा ही नहीं यदी प्रंट छोड़ता हूं, तो पुन्य जाता है, इसलिए क्या करूं, कन्या कुआरी ही रहे यदी मैं जानता कि प्रिथ्वी वीरों से शून्य है, तो प्रंट करके उपहास का पात्र न बनता